गोइंग स्ट्रांग में आज हम बात कर रहे हैं कर्नल प्रदीप कपूर से, और उनको मैं ले जाता हूं आज से लगभग छः दशक पहले, जबकि 1971 में उस समय East Pakistan के ख़िलाफ़ लड़ते हुए उन्होंने 59 Mountain Regiment के साथ एक प्रमुख भूमिका निभाई। प्रदीप, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि लड़ाई से पहले, 3 दिसंबर से पहले क्या माहौल था?
शुरू हुआ अप्रैल 1971, जबकि Operation SearchLight शुरू हुई और बहुत सारे Refugees बांग्लादेश से भारत की तरफ आए। That was the start, शुरुआत वहीं से हुई। हम लोग उस वक़्त Agartala में थे और Agartala से half of Tripura, south of Tripura from Agartala we were covering. तो हमारी,
और आप किस कोर के, किस डिवीजन के हिस्सा थे?
हम लोग थे 57 Mtn Div।
ओके,
और मूवमेंट हमारी ड्यू साउथ थी। दुश्मन को प्रेजेंट कर रहे थे कि कई यूनिट्स हैं, जबकि हम अकेले ही थे।
तो ये सरप्राइज कैसे हासिल किया था?
उन दिनों कांस्टेंट मूवमेंट, दो दिन यहाँ दो दिन वहाँ, इस तरीके से आ, और और मूवमेंट भी ओपन में थी ताकि दुश्मन को आसानी से पता चल जाए।
अच्छा, ये सिर्फ उसको धोखा देने के लिए थी।
यस।
ठीक।
अब जब ये Refugees आने लगे तो बहुत स्टार्क रियलिटी दिखाई देती थी, यानी कि इतने गरीब लोग जिनके पास बस उतना ही सामान था जितना वो उठा सकते हैं, वो भागे भागे अपनी जान बचा करके भाग के आ रहे थे। और BSF उनको रोके तो कैसे रोके? वो कहते थे तुम अंदर, भारत के अंदर नहीं आ सकते। लेकिन जब आदमी कह रहा है कि भाई तुमने गोली मारनी है मार दो, मैं तो अंदर आ रहा हूं, तो एक निहत्थे आदमी के ऊपर गोली नहीं चलाई जा सकती।
ये लोग सब हिंदू थे या मिक्स?
ये नहीं मिक्स थे और अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग के आ रहे थे।
हाँ, मिक्स थे।
और आठ दस लोग नहीं थे, हजारों में, रोज रोज हजारों में आ रहे थे।
क्या वजह थी कि इन लोगों को East Pakistan से हटना पड़ा?
Operation searchlight.
Okay.
Operation searchlight Pakistan army ने वहाँ पर East Pakistan के अंदर इन्होंने Selective Killings शुरू कर दी थी। चुन चुन के लोगों को आ, मार रहे थे और Unarmed Civilians को आप मार रहे हैं तो उनके पास तो एक ही तरीका है भागने का, और कोई तरीका नहीं है।
और ये पाकिस्तान की आर्मी थी, फौज थी जो ये कर रही थी।
आर्मी थी, फौज थी जो कि जानबूझ करके कर रही थी।
तो अप्रैल से दिसंबर तक ये माहौल रहा और आप सिर्फ अपनी लोकेशन चेंज करके पाकिस्तान को इम्प्रेशन दे रहे थे कि बहुत ज़्यादा फौज है।
ये माँ इसके साथ साथ Mukti Bahini भी अपना ऑपरेशंस करती थी और Mukti Bahini के सपोर्ट में हम लोगों ने मई से फायरिंग शुरू कर दी। Live active support by fire हमने शुरू कर दिया था फ्रॉम मई। सो हमारे लिए war lasted six months, not thirteen days.
यहाँ पर हमारे दर्शकों को आप ये अगर बताना चाहें कि Mukti Bahini क्या थी?
Mukti Bahini शुरू में तो उन लोगों का का न्यूक्लियस बनाया गया जो लोग पाकिस्तान आर्मी से डिफेक्ट होकर के बंगाली होने के नाते बांग्लादेशी की तरफ झुके, डिफेक्ट कर गए, वो पाकिस्तान आर्मी को छोड़ गए, उनको Mukti Bahini बनाया गया। और साथ में ढेर सारे किसान, स्टूडेंट्स, इस तरीके के सिविलियन जुड़ने शुरू हो गए। उनको ये पता था कि अगर हम अपने अलग देश के लिए लड़ेंगे नहीं तो ये हमें मिलेगा भी नहीं।
तो पहली चीज़ आपने स्पष्ट की कि Mukti Bahini का जो शुरू का न्यूक्लियस था वो सब पाकिस्तान आर्मी के बंगाली एलिमेंट्स थे, जिन्होंने वो पाकिस्तान आर्मी को छोड़ दिया और Mukti Bahini की स्थापना की।
यस, यस।
क्या इनमें से किसी से आपकी उस वक्त बातचीत हुई थी? क्या उनका इरादा था, क्या उनका मनोबल था?
बहुत सारे लोगों से बातचीत होती थी और निरंतर होती रहती थी। वो लोग आ, साफ यही कहते थे कि अगर हमें अपने फ्यूचर के लिए, भविष्य के लिए हमें आगे बढ़ना है तो एक अलग देश बनाना पड़ेगा और उस देश के लिए लड़ाई यहीं से शुरू होती है। और ये उनको प्रेरणा मिली थी मुजीब से,
Sheikh Mujibur Rahman से।
Sheikh Mujibur Rahman से।
तो आपने दो चीज़ें कही, एक तो ये लोग वो थे जो कि पाकिस्तान से, पूर्वी पाकिस्तान से अपनी जान बचाने के लिए भागे, लेकिन उनका इरादा पक्का था कि वो अपना एक अलग देश बनाएंगे।
यस,
ओके, यहीं पर अगर आप लेफ्टिनेंट कर्नल सज्जाद के बारे में कुछ बताएं हमारे दर्शकों को।
कर्नल सज्जाद आज बांग्लादेश के मिलिट्री हिस्टोरियन हैं और उनके देश में अवार्ड जो दिए जाते हैं, जैसे हमारे देश में कई अवार्ड्स गवर्नमेंट देती है,
पद्मा, हाँ, पद्मा अवार्ड्स हैं, हाँ।
सबसे हाईएस्ट अवार्ड हमारे यहाँ भारत रत्न है, ऐसे ही उनके पास भी अवार्ड हैं। ये अभी तक केवल दो लोगों को अवार्ड मिल पाया है जो हाईएस्ट अवार्ड है।
जी।
एक है उनके प्रधानमंत्री को और दूसरा है कर्नल सज्जाद को।
जी।
कर्नल सज्जाद जब लड़ाई शुरू हुई तो वो सेकंड लेफ्टिनेंट थे और वेस्ट पाकिस्तान में रहते थे।
जी।
उनको न्यूज़ रिपोर्ट से ये क्लियर हो गया था कि Bengalies की ख़ास तौर से हत्या की जा रही है। तो बंगाली सोल्जर्स और उनके परिवार जो East Pakistan में रह रहे थे उनको पकड़ पकड़ के मार भी रहे थे, लेडीज़ को उठा करके कैंप्स में डाल रहे थे, रेप हो रहे थे। ये सब कार्रवाई जब उन्होंने सुनी तो उन्होंने भी डिसाइड किया कि मैं भी अपने देश जाऊंगा, ये पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान छोड़ करके। लेकिन वेस्ट पाकिस्तान के अंदर वो निगरानी में थे क्योंकि बंगाली बहुत थोड़े थे,
सर्वेलेंस हो रही थी उन पर,
सर्वेलेंस थी। अब उन्होंने ये फैसला किया कि मुझे अगर जाना है तो मुझे बॉर्डर पार करना पड़ेगा इनटू पंजाब, वेस्ट पाकिस्तान।
पश्चिमी पाकिस्तान से पूर्वी पाकिस्तान आने के लिए बीच में हिंदुस्तान क्रॉस करना पड़ेगा,
पहले पहले हाँ पहले हिंदुस्तान को अपने आप को समर्पण करना पड़ेगा और इंडिया की सहायता से ही वो यहाँ आ सकते हैं। तो उन्होंने वहाँ पर कुछ तैयारी की और एक दिन जो लोकल प्लान्स थे वो उन्होंने इकट्ठे किए, लड़ाई के प्लान इकट्ठे करके अपने जूते में दबा दिए और मौका देख करके सरहद पार की और ऐसे पार की कि वो BSF के नज़र में आ जाएं और BSF ने उन्हें पकड़ लिया और
लड़ाई के प्लान, और वो लड़ाई के प्लान उन्होंने जूते के अंदर छिपाए हुए थे।
जूते के अंदर छुपाए हुए थे। अब BSF ने उनको हैंडओवर कर दिया है आर्मी को और मिलिट्री इंटेलिजेंस की इंक्वायरी शुरू हुई।
जी। जी।
तो उन्होंने वो प्लान्स निकाल के दिए कि भाई मैं सीरियस हूँ, मैं अपने देश जाना चाहता हूँ, आप मेरी हेल्प करो और प्रूफ के लिए उन्होंने प्लान्स पकड़ाए दिखाने के सो ये बात भारत ने मान ली और उनको हेल्प की, मदद दी कि वो East Pakistan तक पहुंच सकें।
दिखाने के लिए कि वो जेन्युइन है। राइट,
और जब दिसंबर का टाइम आया, जबकि लड़ाई ज़ोर शोर से शुरू हो गई, तो उन्होंने Sylhet एरिया में हिस्सा लिया।
ठीक है। ये बहुत आपकी रोचक और दिलचस्प कहानी है। ये हमारी बातचीत जारी रहेगी और यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म होता है। अगले वीडियो में अब हम 3 दिसंबर की तरफ पहुँच रहे हैं, उसकी बात करेंगे। शुक्रिया।